यह जो आज टोर्णामेंट हो रहा है यह दो दीन का टोर्णामेंट इसलिए हो रहा है क्योंकि जो विश्वली इंपियर्ड है या ब्लाइंड लोग है वो कैसे समाज का हिस्सा तो है ही हम देकियों उसके साथ-साथ वो आगे कैसे बड़े और उनकी फिटनेस कैसे रहे उनका मेंटल फिटनेस कैसे रहे और फिजिकल फिटनेस कैसा रहे दोनों को मिला के यह चीज हमने यह की हुए यह तो जुमू में तो हो रहे थे मैच यह दूसरी बार दूसरा टोर्णामेंट हो रहा है यह दूसरी बार कश्मीर में ऐसा इस लेवल का टोर्णामेंट हो रहा है ज संग्स में दो टी में हमने बनाई हैं, हम लोग मिक्स ए प्लेयर दिस्टिक्स से प्लेर अपराइक्स तो उसमें दो टी में बांक ली है आपस में और ही चल रहा है कल दो मैच जिए गया थिसमें डोनुम मैच मेरी टीम जए जए शब गयिंगए और आज फाइनल है मारा फाइ कुछ कर सकते हैं अगर आपके अंदर हमत है जो भी डिसेबल लोग हैं जैसे घरों में बैठे हुए हैं ठीक है उनको एक सहीरा पर लाया जाए क्योंकि यहां किश्मीर में तो काफी लोग ऐसे भी होंगे जिनको पता नहीं होगा कि ब्लाइंड कहां तक क्या उनके हग है और क करने में वो सक्षम है आँखें नहीं हुई तो क्या हुआ लेकिन जैसे अपने हमारे यहां यहां से प्लेयर में जो इंटरनाशनल लेवल तक केल रहे हैं इंडिया को रिप्रेजेंट किया है तो जो घरों में ब्लाइंड हैं वो आगे आए और जो नार्मल लोग हैं उनको हम यह मैसेज देने चाहते हैं कि अगर हम सब कुछ कर सकते हैं तो आप तो सब कुछ ही कर सकते हो जो पिछले तीस सालों से जो नामा साइध हालात रहे कश्मीर में उससे बहुत प्रॉब्लेम रही आप खुद देख सकते हैं कि पहले डिसेबिलेटी कम तैदा थी जीनके में लेकिन माइन ब्लॉस्ट से पैलेट विक्टम है या कोई गरनेट हुआ या किसी को माइन आटेक हुआ या कहीं पर कोई यह ऐसा दिलनों वाका पेश आया जिसमें कोई जखमी हुआ और आप देख रहे कि कार एक्सिडेंट भी बढ ज्यादा बढ़ गी और इफेक्ट्शन हमें बहुत हुई क्योंकि हम बाकिस ट्रेटों के साथ कंपिटेट नहीं कर सकते जो पर्समें डिसेबिलेटी है वह कंपिटेट नहीं कर सकता बिकॉज आफ क्योंकि यह नामासाइद जो हालात रहे उसकी वजह से हम लोग बहुत ब झाल